जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करें College Admission 2023 के BA BCom BSc MA MCom MSc CLC 1st Round के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है CLC 1st Round start हो गया है, इसकी मेरिट लिस्ट भी अनाउंस कर दी गई है, UG की भी मेरिट लिस्ट आ गई है, PG की भी मेरिट लिस्ट आ गई है। लेकिन काफ़ी स्टूडेंट के कमेंट आ रहे हैं कि सर हम जब अपना अलॉटमेंट लेटर चेक कर रहे हैं CLC 1st Round का तो वहाँ पर हमें कोई भी कॉलेज नहीं दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों जब आपको कोई भी कॉलेज नहीं दिखाई दे रहा है तो आप आपको जल्दी से एक काम कर लेना है। अगर आप एक काम करते हैं तो 100% चांस है कि आपका कॉलेज में नाम आ जाएगा। अब दोस्तों बात आती है कि हमें क्या काम करना है, पूरी जानकारी को देखेंगे वीडियो के माध्यम से, वीडियो को शेयर कर देना है। जैसा कि देख पा रहे हैं, अगर हम UG की बात करें तो UG की भी यहाँ पर मेरिट लिस्ट अनाउंस कर दी गई है और PG की बात करें तो PG की भी अनाउंस कर दी गई है। यहाँ पर 7 तारीख लास्ट डेट रखी गई है UG की, और PG की बात करें तो वहीं वहाँ, वहाँ पर हमारी 8 तारीख लास्ट डेट रखी गई है कॉलेज अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने की और साथ ही हमारा फीस सबमिट करने की, यानी कि फीस सबमिट होगा तभी हमारा एडमिशन कन्फर्म होता है। जब हम ये दोनों काम कर लेते हैं तभी हमारा एडमिशन कन्फर्म होता है। अब दोस्तों जब आप बात आती है कि यहाँ पर जब आप अपना अलॉटमेंट लेटर इस लिंक से डाउनलोड करने की कोशिश कर रहे हैं तो यहाँ पर एक मैसेज आ जाता है आपके साथ, इस तरह का आपके सामने एक मैसेज आ जाता है, no college allot initiate to you. इसका मतलब है कि आपको कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं किया गया। अब दोस्तों कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं किया गया है तो आप कॉलेज कैसे मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों CLC 1st Round में क्या होता है, CLC 1st Round में क्या होता है वो समझने से पहले एक बात समझ लीजिए कि जब आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करते हैं तो यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया है कि आपका अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड तभी होगा जब आपका कॉलेज के द्वारा अलॉटमेंट एक्टिवेट कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आपका अलॉटमेंट लेटर तभी डाउनलोड होगा जब आपका कॉलेज के द्वारा एक्टिवेट कर दिया जाएगा और एक्टिवेट करने के बाद ही आपको इस लिंक से डाउनलोड करना होगा। अब इस लिंक से आपको डाउनलोड कैसे करना है इसके बारे में ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, इस लिंक के माध्यम से आपको डाउनलोड करना होता है। लेकिन जब आप यहाँ पर चेक कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहा तो डाउनलोड कैसे होगा। तो यहाँ पर बात आती है कि डाउनलोड करने से पहले कुछ स्टूडेंट के साथ में क्या हुआ है कि कॉलेज वालों ने ऑटोमेटिकली एक्टिवेट कर दिया। एक्टिवेट करने का मतलब है कि आप कॉलेज वालों ने अपना खुद अप्रूव कर दिया है कुछ स्टूडेंट का, लेकिन कुछ स्टूडेंट का अप्रूव नहीं किया है, कुछ स्टूडेंट का अप्रूव नहीं किया, अप्रूव ना होने की वजह से आपका नाम नहीं आया। अब जिन स्टूडेंट का अगर यहाँ पर no college initiate to you दिखा रहा है, no college initiate to you दिखा रहा है, तो फिर आपको क्या करना है, आपको घबराना नहीं है, टेंशन नहीं लेना है, आपको अपने कॉलेज में जाना है, जिस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है उस कॉलेज में जाना है, वहाँ से अपना जो एक्टिवेट करवा लेना है, यानी कि अप्रूव करवा लेना है अपना क्या अलॉटमेंट लेटर। जैसे ही कॉलेज के द्वारा आपका अलॉटमेंट लेटर एक्टिवेट कर दिया जाएगा आप उस लिंक से डाउनलोड कर पाएंगे। अभी तक क्या होता था कि फ़र्स्ट राउंड में हमारा भोपाल के दो-, भोपाल से ऑटोमेटिकली लिंक बन, जो ऑटोमेटिकली मेरिट लिस्ट बनती थी, ठीक है, ऑटोमेटिक मेरिट लिस्ट बनती थी। लेकिन CLC राउंड का क्या मतलब होता है वो समझिए। CLC का मतलब होता है college level counselling. College level counselling का मतलब है कि कॉलेज के द्वारा लिस्ट एक्टिवेट करना। जब तक कॉलेज वाले लिस्ट एक्टिवेट नहीं करेंगे तब तक आपके सामने इस इसी तरह का मैसेज दिखाई देगा। पहले डायरेक्ट भोपाल से लिंक बनती थी, ऑटोमेटिक लिंक बनती थी मेरिट लिस्ट की, लेकिन अब जब तक कॉलेज वाले नहीं चाहेंगे तब तक आपका नाम नहीं आएगा कॉलेज में, यानी कॉलेज वाले चाहेंगे उसी को एडमिशन देंगे। जब तक कॉलेज वाले नहीं चाहेंगे तब तक आपका एडमिशन नहीं होगा, यानी कॉलेज की आईडी से तब तक एक्टिवेट नहीं होगा, अप्रूव नहीं होगा, तब तक यहाँ पर आपके सामने इसी तरह का मैसेज दिखाई देगा। तो आपको एक्टिवेट करवाने के लिए अपने कॉलेज में जाना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करें प्रथम सीएलसी राउंड का पूरा टाइम टेबल समझ लीजिए। देखिए यूजी का तीन तारीख को आया है और पीजी का चार तारीख को आया है। ये यूजी का है और ये पीजी का है। यूजी का हमारा तीन तारीख को आया है, पीजी का हमारा चार तारीख को आया है। तीन तारीख से लेकर सात तारीख के बीच में इसके एडमिशन चलेंगे, चार तारीख से लेकर आठ तारीख तक इनके एडमिशन चलेंगे। अब दोस्तों जिन छात्रों का अभी तक नहीं आया है यहाँ पर नाम, तो जल्दी से अपने कॉलेज में जाकर अपना अलॉटमेंट एक्टिवेट करवा लीजिए, ठीक है। अलॉटमेंट एक्टिवेट करवाने के बाद में आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड कर लेना। कैसे डाउनलोड करना है वो ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सीएल सबसे नीचे आपको लिंक मिल जाएगी, ठीक है। डाउनलोड करने का मैंने आपको यूजी का पीजी का दोनों का तरीका बता दिया है, ठीक है। अब यहाँ पर बात आती है कि आपका नाम तो आ जाएगा, ठीक है, नाम आ जाएगा। नाम आने के बाद आपको क्या करना है, अपनी फीस भर देना है, ठीक है। अब दोस्तों अगर आपका सात तारीख और आठ तारीख तक भी नाम नहीं आता है तो एक और आपको चांस मिलेगा इसी राउंड में, प्रथम सीएलसी राउंड में एक और चांस आपको मिलेगा जो कि दस तारीख को मिलेगा, यानी कि दस तारीख को और ग्यारह तारीख को, यूजी की दस को और पीजी की हमारी ग्यारह तारीख को एक लिस्ट और जारी की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, एक लिस्ट और जारी की जाएगी। उस लिस्ट का नाम होगा अपग्रेडेशन लिस्ट। इस लिस्ट में क्या होता है कि इस लिस्ट में क्या होता है कि ऐसे स्टूडेंट जिनका अभी तक नाम नहीं आया है उन स्टूडेंट का भी यहाँ पर नाम आ जाता है। तो यूजी और पीजी के जो भी स्टूडेंट आप अपनी लिस्ट चेक करना दस तारीख को और ग्यारह तारीख को। ऐसा हो सकता है कि अगर आपका तीन तारीख वाली लिस्ट में और चार तारीख वाली लिस्ट में नाम नहीं आया है या फिर आपका अभी तक कॉलेज के द्वारा एक्टिवेट नहीं किया गया है किसी कारणवश, तो फिर दस तारीख को एक लिंक आएगी, इसी तरह से लिंक आएगी, बस उसमें अपग्रेडेशन लिखा होगा, और ग्यारह तारीख को एक लिंक आएगी उसमें भी अपग्रेडेशन लिखा होगा, बस वहाँ पर भी आप अपना अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करके देखना। अगर इसमें आपका नाम नहीं आया है तीन तारीख चार तारीख में, तो ज़्यादातर चांस होते हैं कि हमारी दस तारीख और ग्यारह तारीख वाली लिस्ट में भी नाम आ जाएगा। ओके, सारी इन्फॉर्मेशन समझ में आ गई होगी। सीएलसी राउंड के जो भी स्टूडेंट है, अगर आपका अभी तक नाम नहीं आया है तो आपको एक काम करना है। फर्स्ट सीएलसी राउंड के जो भी स्टूडेंट है, अभी आपके पास में टाइम है, यूजी का आज का टाइम है, ठीक है, यूजी स्टूडेंट को, पीजी को भी कल का टाइम है पीजी स्टूडेंट के लिए, तो जल्दी से जाइए अपना अलॉटमेंट एक्टिवेट करवा लीजिए और कॉलेज के द्वारा, जो भी आपका गवर्नमेंट कॉलेज हो चाहे आपका प्राइवेट कॉलेज हो। ओके, सारी जानकारी समझ में आ गई होगी, वीडियो को शेयर कर देना है। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में एक और जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।